So guys, अगर आप Play Store से एप परचेज करते हैं, तो आज की वीडियो आप ही के लिए हैं So hello and welcome guys, मैं हूँ आपका दोस्त नवीन और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस परकार आप Google परचेज हिस्टरी को डिलीट कर सकते हैं तो guys, वीडियो को skip मत कीजिएगा और पूरी देख लीजिएगा लेकिन आगे बढ़ने हैं पहले guys, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए तो चलिए शुरू कर लेते हैं हमारे आज की वीडियो देखे guys, अगर आप play store से कोई भी app पर change करते हैं और उसकी जो purchase history है, वो आपको यहाँ पर दिखाई देती है देखिए, जब आप account पर click करते हैं तो आपको third number पर यहाँ पर purchase history का option show होता है देखिए guys, यहाँ पर आपको purchase history मिलती है अगर आपने कोई भी app को purchase किया है और आप यहाँ से उस history को delete करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर कोई भी option delete के लिए नहीं मिलता देखिए, जैसे यह नीचे एक app है जिली मैं इस पर long tap प्रेस करके रखता हूँ तब भी हमें इस परकार का कोई option show नहीं होता है जिससे हम इस purchase history को delete कर सके तो guys, अब मैं आपको बताऊंगा किस परकार से आप इस purchase history को delete कर सकते हैं उसके लिए guys, आपको क्या करना है आपको आजाना है back आजाने बाद सिरफ इसका एक ही option है guys जिस Gmail ID से आपने play store पर ID बनाई हुई है जिस ID से आपने यहाँ पर purchase किया हुआ है आपको उसको ही delete करना होगा तो guys, देखिए आप उसको किस परकार से delete करेंगे मैं आपको एक बार वो भी दिखा देता हूँ आपको open कर लेनी है अपनी Gmail और आपको left side में उपर की तरफ यह तीन लाइने show होती है आपको इस पर click कर लेना है click कर लेने के बाद guys, आपको नीचे की तरफ scroll करना है और आपको setting option मिलेगा setting पर tap कर देते हैं और यहाँ से जो भी आपको Gmail है जिससे आपने play store की ID बनाई जिसके तरूँ आपने कोई भी app को purchase किया है वो आपको mail select कर लेनी है जब आप select कर लेते हैं तो आपको account पर manage your google account पर tap कर देना है जैसे ही आप tap करते हैं तो आप यहाँ पर आ जाते हैं आपको कुछ इस परकार का interface दिखाई देगा तो आपको क्या करना है यह उपरी तरफ आप देखते हैं home, personal info, data and personalization आपको data and personalization पर click करना है और आपको नीचे की तरफ scroll कर लेना है और करते जाना है नीचे की तरफ आप जब scroll करते हैं तो आपको एक option दिखाई देगा delete a service for your account आपको इस पर tap कर लेना है और यहाँ से tap कर लेने के बाद आपको इस परकार का interface सो होगा और यहाँ से आप थर्ड नमबर पर देखेंगे delete your data और delete your google account आपको delete your google account पर tap कर देना है यहाँ से आपकी जो gmail है जिसके थुरू आपने purchase किया है कोई भी app या कोई भी game उसको आप यहाँ से delete कर सकते हैं तो guys आज की वीडियो में मेरे को आपको इतना ही बताना था अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो please हमारे चैनल को subscribe कर दीजिए और हमारी वीडियो को like कर दीजिए तो मिलते हैं एक नई वीडियो में till then bye bye friends